नमस्कार किसान मित्रों किसान मित्रों, आज हम बात करेंगे गेहूँ के बारे में कि गेहूँ का समय अब चल रहा है, बुआई का टाइम आ गया है और आप यदि गेहूँ की खेती करते हैं या करना चाहते हैं तो किस प्रजाति की उन्नत वैरायटी आप लगाएँ, किस कंपनी की उन्नत वैरायटी लाएँ जो अधिकतम आपको उत्पादन दे सके। किसान भाइयों, गेहूँ HD 2967 गेहूँ के बारे में हम आपको बताएँगे, जो गेहूँ की एक उन्नतशील प्रजाति है और सबसे अधिकतम पैदावार देने वाली। इसकी क्या खूबियाँ हैं, इस इसको बोने से आपको क्या लाभ हो सकता है, इसमें सिंचाई कब करनी पड़ती है, कितनी करनी पड़ती है और इसमें बुआई कब करनी चाहिए, इसमें कल्लों का फुटाव कैसा होता है, इन तमाम सारी जानकारियों को इस वीडियो के माध्यम से किसान भाइयों आपको हम बताएँगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है अगला वीडियो बनाने के लिए। किसान भाइयों, यदि आप HD 2967 गेहूँ की बुआई करते हैं तो इस समय इसका समय चल रहा है, आप 15 नवंबर से 30 नवंबर तक, हालाँकि लेटेस्ट अगर देर से बुआई करना है तो लेटेस्ट आप इसकी दिसंबर में भी बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों किसान भाइयों इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि इसमें कल्लों का फुटाव बहुत अधिकतम होता है, जिससे हमारे जो पैदावार होती है या उत्पादन कह लीजिए वो अधिकतम होता है और इसमें जो इसका डंठल बचता है उसको काट के भूसा बनाया जाता है, थ्रेसर द्वारा थ्रेसिंग की जाती है जब, तो भूसा भी अधिकतम निकलता है किसान भाइयों, अर्थात आपको उत्पादन भी अधिक मिलेगा और चारा खिलाने के लिए भूसा भी अधिकतम प्राप्त होगा। तो इसलिए किसान भाइयों आपको HD 2967 गेहूँ की बुआई करनी चाहिए। किसान भाइयों, 20 से 25 दिन का जब गेहूँ हो जाए तब इसकी पहली सिंचाई करनी चाहिए और आवश्यकता अनुसार इसको समय-समय पर खाद भी देते रहना चाहिए, पानी लगाने के बाद, सिंचाई करने के बाद। किसान भाइयों, उसके बाद यह वैरायटी लगभग 110 से 120 दिन में तैयार हो जाती है, पककर तैयार हो जाती है काटने लायक। किसान भाइयों, इसकी जो बालियां आती हैं बहुत लंबी होती हैं और जो दाने होते हैं गोल लंबे दाने होते हैं और वज़नदार होते हैं। जो दाने होते हैं उनका वज़न बहुत ज़बरदस्त होता है। खाने में इसका आटा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है किसान भाइयों।
उसके बाद बात करते हैं कि किस प्रकार की मृदा में इसको बो सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आपके पास बलुई दोमट मिट्टी है तो गेहूँ के लिए चाहे जो भी वैरायटी है उसके लिए उत्तम होती है, अर्थात बलुई दोमट मिट्टी है यदि तो आप उनतीस सड़सठ गेहूँ की बुआई कर सकते हैं। HD 2967 गेहूँ की बुआई आप कर सकते हैं और अधिकतम उत्पादन ले सकते हैं, जिससे आप अधिकतम मुनाफा कमा सकते हैं इस वैरायटी को बोकर HD 2967 गेहूँ। उसके बाद किसान भाइयों बात करते हैं कि HD 2967 अन्य गेहूँ से भिन्न कैसे है। किसान भाइयों, इसकी सिंचाई एक तो आप कम से कम करनी पड़ती है। लगभग वैसे तो हर गेहूँ में सब गेहूँ की सिंचाई जो है समय समय पर करते रहना चाहिए। यदि आप समय समय पर करते हैं तो तीन से चार बार गेहूँ की सिंचाई आपको करनी चाहिए पूरी फसल में। लेकिन उनतीस सड़सठ कम से कम कम से कम आपको पानी देना पड़ेगा, इसमें सिंचाई माँगता है ये, और अधिकतम उत्पादन के साथ अधिकतम चारा भी देता है। किसान भाइयों, HD 2967 गेहूँ की पैदावार बहुत ही ज़बरदस्त होती है। किसान भाइयों, इसकी बीज दर जो मात्रा होती है 50 से 55 किलो गेहूँ एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होता है। यदि आप एक एकड़ खेत में 50 से 55 किलो गेहूँ की बिजाई करते हैं तो गेहूँ के उत्पादन भी आप बहुत अच्छा पाएँगे। किसान भाइयों, यह एक ऐसा गेहूँ है कि इसका ये अन्य वैरायटियों की अपेक्षा एक तो कल्ले का फुटाव अधिकतम होता है, दूसरे सिंचाई की आवश्यकता कम होती है, तीसरे किसान भाइयों ये इसके अन्य प्रजातियों की अपेक्षा इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही अधिक होती है किसान भाइयों, और पाला में सहनशीलता भी बहुत ज़बरदस्त होती है किसान भाइयों। इनके पौधों में यदि वैसे देखा जाए ज़मीन में ज़मीन में किसी प्रकार की यदि कमी नहीं पाई जाती है तो इसके पौधे पीले नहीं पड़ते हैं, इसमें किसी प्रकार की रोग बीमारी नहीं होती है। किसान भाइयों, समय समय पर पानी अर्थात 25 से बुआई के 25 से लगभग 20 से 25 दिन में पहली सिंचाई करते रहें और समय समय पर इसकी सिंचाई करते रहें और खाद भी देते रहें समय समय पर, तो आपको ये बहुत ही अच्छे अधिकतम उत्पादन के साथ अधिकतम से अधिकतम लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। किसान भाइयों, गेहूँ ये वैसे तो पंद्रह नवंबर से लेकर तीस नवंबर तक इसकी बुआई बहुत बढ़िया होती है। उसके बाद में उनतीस सड़सठ आप दिसंबर, एक दिसंबर से लेकर तीस दिसंबर अर्थात लेट से लेट भी यदि इसकी बुआई करते हैं तो ये लगभग 110 से 120 दिन में आपका पककर तैयार होगा और उत्पादन भी बहुत अच्छा देता है। इसके पौधे में कल्ले का फुटाव बहुत ज़बरदस्त होता है और इसके पौधे बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ करते हैं, बढ़िया अच्छा ग्रोथ करते हैं और इसके साथ साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बहुत अच्छी होती है। किसान भाइयों, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। किसान भाइयों, HD उनतीस सड़सठ गेहूँ की बुआई अवश्य करें, क्योंकि बहुत ही बढ़िया उत्पादन के साथ आपको अधिक से अधिक चारा और मुनाफा भी दे सकता।